नमस्कार मैं गिते सिंग और आप देख रहे हैं नियूस लाइफ शपत से पहले कासी में पीम मोदी का हरर महा देव प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनाओं में बंपर जीत के बाद आज काशी पहुँचकर बाबा विश्वनात के दर्सन की और पूजा अर्चना की इसके बाद पार्टी करकरताओं को सम्मोधन के शुरुवात हरर महा देव से की पीम मोदी ने कहा कि करकरताओं को संतोसी मेरा मूल मंत्र है मैं पार्टी और करकरता हूँ के आदेश का पालन करता हूँ मोदी ने बनारस पे चुनाओ लड़े सभी प्रत्याशियों का धन्यवाद भी किया येदी यूरप्पा ने जेडियस के साथ सरकार बनाने से किया इनकार लोकसभा चुनाओ के बाद करनाटक में जेडियस कांग्रेस गडवन्दन तूटने के कयास लगाये जा रहे थे लेकिन करनाटक भाजपा प्रमुख युदू यूरप्पा ने कहा कि जेडियस के साथ मिलकर सरकार नहीं बनाएंगे वह चाते हैं कि फिर से विदानसभा चुनाओ हो एटिडी कुमार स्वामी की अगवाई में 2020 डिल के तहट साषन चलाने का अनुवव काफी खराब रहा है मैं दोबारा ऐसी गलती नहीं करना चाहता पश्चिम बंगाल में खराब परदर्शन के बाद गदारों की तलाश में जुटी ममता बनर जी पश्चिम बंगाल में लोकसभा चुनाओं में खराब परदर्शन और बीजेपी के 139 विदानसभा चेतरों में लीड करने के बाद मुख्यमंतरी और त्रेडमूल कॉंग्रेस नेता ममता बनर जी ने अपनी पार्टी के अंदर के गदारों की तलाश शुरू कर दी है भाजपा अन्या साथ सीटों पर मात्र 4000 वोटों से हारी है ममता बनर जी ने अपने वरिष्ट नेताओक से कहा है कि वे ऐसे नेताओक की पहचान करें जिन्होंने बीजेपी को वो ट्रांसफर करने में मदद की सबसे युवा सांसद बनी चंदराणी मुर्मू ढून रही थी नौकरी पर पहुँची संसद इस बार लोकसबा में सबसे कम उम्र की सांसद ओडिसा की चंदराणी मुर्मू बनी है चंदराणी की उम्र 25 सल 11 महिन्य है क्योंजर सीट से बीजू जनता दल ने चंदराणी को उमिदवार बनाया था चंदराणी इंजिनियरिंग गेजूएट है और वे नौकरी खोज रही थी चंदराणी के नाना हरियर्ट सोरेन 1980 से 1989 तक दो बार कॉंग्रेस के संसद रहे हैं हलाकि मुर्मू का परिवर अब राजनीती में सक्री नहीं है सत्रवी लोकसबा का पहला संसद 5 जून से शुरू हो सकता है यह संसद 5 जून तक चलने की संभावना है इसमें सभी संसदों को प्रोटेम स्पीकर शपत दिलाएंगे प्रोटेम स्पीकर सबसे वरिष संसद को बनाया जाता है इसके बाद लोकसभा स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का चुनाओ होगा लोकसभा में परंपरा रही है कि स्पीकर का पद सत्ता पक्ष को और डिप्टी स्पीकर का पद विपक्षी दलो को मिलता है सुरेंदर सिंग मडर केस में नामजन तीन आरोपी गिरफतार दो फरार अमेरिटी में स्मृती इरानी के करीबी सायोगी सुरेंदर सिंग की हत्या के मामले में पुलीस ने तीन नामजन आरोपी को गिरफतार कर लिया है जबकि दो आरोपी अभी फरार है इससे पहले अमेरिटी की सांसत इस्मृती इरानी बरॉलिया गाउं इस्ति सुरेंद सिंग के घर पहुंची थी हत्या के पीछे चुनावी रंजिस की बात सामने आ रही है सुरेंद सिंग पुर्व प्रधान थे जम्मू श्रीनगर राजमार्ग यातायात के लिए बहाल जम्मू श्रीनगर रास्टी राजमार्ग को कई घंटे तक बंद रखने के बाद आज सुवय यातायात के लिए खोल दिया गया परिवन विभाग के मुताबिक रामबन जीले के बैटी चस्मा इलाके में रविवार रात को ताजा भुस्कलन के बाद यातायात को अस्थाई रुप से बंद कर दिया गया था राजमार्क बंद होने से दोनों और वहनों की लंबी कतारे लग गई थी यातायात बहाल होने से काफी रात मिली है तीन रुपे तक बढ़ सकते हैं पेटरोल और डीजल के दाम पेटरोल और डीजल की महंगाई से जल्द कोई रात मिलने के उमीद नहीं है दिल्ली में पेट्रोल के दाम 64 पैसे प्रती लीटर और डीजल के दाम 68 पैसे प्रती लीटर बढ़ गए है पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी का सिलसिला जारी है अंतरास्टी बजार में कच्चे तेल के दामों में तेजी के चलते देश की तेल कंपनिया पेट्रोल और डिजल के दाम तीन रुपए प्रती लीटर तक बढ़ा सकती है सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा चार साल में लगाए सबसे ज़्यादा छक्के वर्ल्ड कप में भारती टीम के सलामी बल्लेबाज रोहित शर्मा से काफी उमीदे हैं वन्डे में तीन दोरे शतक लगाने वाले रोहित पिछले चार साल में रन मर्शीन बनकर उपरे हैं इस दोरान रोहित ने सबसे ज़्यादे चक्के लगाए हैं लेकिन वे बल्लेबाजी के शुरुआत काफी धीमी गती से करते हैं रोहित दुसरे सबसे धीमे बल्लेबाज हैं उनके पीछे केवल बांगला देश के तम्यम इकबाल ही हैं सल्मान ने प्रियंका चोप्रा से मांगी फिल्म भारत के प्रमोशन में मदद सल्मान गान इन दिनों अपनी फिल्म भारत के प्रमोशन में व्यस्त है हाली में फिल्म के प्रमोशन के दरान सल्मान ने प्रियंका चोप्रा पर निसाना सादा दरसल इस फिल्म में पहले प्रियंका मुख्य भूमी का निभाने वाली थी लेकिन निक जोनास से सगाई करने के लिए उन्होंने फिल्म छोड़ दी सल्मान ने कहा कि प्रियंका इस फिल्म में नहीं है लेकिन वे फिल्म का प्रमोशन तो कर सकती है आज के लिए सिर्फ इतना एक कल फिर हाजिर होंगे नई खबरों के साथ तब तक देखते रहे हैं और सब्सक्राइब कीजिए निउस लाइफ